तो प्यारे बच्चों आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे अलफा प्रकेड़न प्रयोग या यूं कहो कि रदर फोर्ड प्रकेड़न प्रयोग या कहो रदर फोर्ड का अलफा प्रकेड़न प्रयोग तो जैसा कि बच्चे हम लोग जानते हैं कि हमारे पास मालिया राम और स्याम पढ़ रहे हो तो राम और स्याम हमारे क्या हुए? चेले यनि कि हमारे छात्र हुए तो ऐसे ही रदर फोर्ड के पास गीगर और मार्स डन ये दो लोग पढ़ते थे तो ये इनके क्या हुए? चात्र हुए, यानि कि रदर फोर्ड के दो चात्र थे, गीगर और मार्सडन, इन्हों ने रदर फोर्ड की मदस से किया क्या, सबसे पहले एक स्वरण पत्र लिया, या कहो कि सोने की पन्नी ली, क्या लिया, इन्हों ने स्वरण पत्र, या कहो एक सोने की पन्नी ली, और उस सोने की पन्नी के उपर इन्होंने अलफा कणों को क्या किया बाउचार किया या यूं कहो कि सोने की पन्नी पर थोड़ा सा ऐसे मान लेते हैं कि ये सोने की पन्नी है और इस पर इन्होंने अलफा कणों की क्या किया बाउचार किया क्या किया बाउचार किया और बाउचार करने पर एलफा कन जो थे ये क्या हुए प्रकीर्णेत हुए और इनके प्रकीर्णन का विशलेशन प्राप्त करके इन दोनों ने कुछ प्रेच्छन प्राप्त किये जिनके आधार पर कुछ बातें बताई नमबर एक बात क्या बताई कि जब इन्होंने सोने की पन्नी पर ये अलफाकन गिराए यनि कि डाले, फीगर इधर बना है, जब अलफाकन डाले तो जाधा तर या यूं कहो कि अधिकांस जो अलफाकन थे देखे, वो पन्नी को भेद कर या कहो पन्नी को पार करके आर पार सीधे गुजर गए, आर पार क्या हुए, सीधे गुजर गए, इससे पता क्या चला कि अधिकांस भाग जो है परमाडु का वो कैसा होता है, खोखला होता है, कैसा होता है, खोखला, तो आप देखिए हमने पहला नियम वही लिख रखा है क्या, कि अधिकांस अलफाकन पन्नी के आर पार निकल गए, या यूं कहो अधिकांस अलफाकन पन्न से सीधे गुजर गए दूसरी बात जब अलफाकन डाले तो अधिकांस तो निकल गए लेकिन कुछ अलफाकन ऐसे थे जो कुछ कोण पर मुड़ गए कुछ अलफाकन कुछ कोण पर क्या हुए मुड़ गए तो अब जैसा की डियर हम जानते हैं कि अलफा कणप का जो चार्ज होता है अलफा कणपर वो कैसा होता है धनात्मक चार्ज होता है कैसा डियर होता है धनात्मक चार्ज होता है तो धनात्मक चार्ज होने के कारणों एक बात और हम जानते हैं कि दो धन आवेसों या दो रिण आवेसों तो इन दोनों के मद्ध जो बलकारी करता है वो कौन सा बलकारी करता है प्रतिकर्षण बलकारी करता है कौन सा बलकारी करता है प्रतिकर्षण अजबकि धन और रिन या रिन और धन के बीच कौन सा बलकारी करता है आकर्षण बलकारी करता है जबकि धन धन रिन रिन के बीच प्रतिकरसन तो कुछ ऐसे अलफाकन थे वो हमने का कुछ कोण पर क्या हुए मुड़ गए तो इन्होंने अपने अगले पॉइंट में क्या बताया था कि नाभिक कहा होता है बीचो बीच में तो तरिक सोचो जैसे कि ये अलफाकन हम इसके अभिक के पास धनावेस और यहां अलफाकन के पास भी क्या था धनावेस तो दोनों के मद्ध क्या लगा प्रतिकरसन बल जिस कारण ये कुछ कोण पर क्या हुए मुड़ गए कुछ कोण पर क्या हुए मुड़ गए तो इससे पता क्या चला इससे ये पता चलता है कि यहां कोण पर क्या हो जाते हैं विचलित हो जाते हैं फिर इन्हों ने अपना तीसरा बात ये रखा कि कहा की लगभग अकर 1000 अलफाकन डाले जाते हैं कितने 1000 अलफाकन तो 1000 अलफाकन में एक कन ऐसा होता है जो 90 degree से अधिक कोण पर विचलित होता है यानि कि 90 पर ना 90 से थोड़ा जादा पर क्या होता है विचलित होता है लिकिन कितने अगर 1000 डालो तो उनमें से केवल एक कण कुछ बुकें क्या लिखती हैं 20,000 अलफा कण डालने पर उनमें से एक कण क्या हुआ विचलित हुआ फिर इन्होंने अगली बात बताई तो देखो हमने वही तीसरा पॉइंट लिख रखा है कि बहुत कम कण लगभा कितने हमने कहा 1000 में से केवल एक ऐसा कण होता है जो 90 से जादा यानि कि 90 से अधिक कोण पर क्या होते हैं लेकिन बहुत कम कण ऐसे होते हैं जो आपका अलफ़ा कण इस पर डाल लहे हैं किस पर सोने की पन्नी पर उनमें से के बहुत कम कण ऐसे होते हैं जो क्या होते हैं, सीधे वापस चले आते हैं, मतलब हमने बहुचार कराई, और बहुचार कराके कहां चले आए, सीधे चले आए, कहां चले आए, सीधे चले आए, अर्थात 180 डिग्री पर, क्योंकि हमने पहले डाला, यह आया, और फिर ऐसे वापस आ गया, तो यनि कि 180 डिग में लिट हुए इससे पता क्या चलता है कि नाभिक का जो संपूण भाग है वह कैसा है हम खोखला LAU सकते हैं लेकिन बीच में कोई ऐसा भाग है जिसे हम क्या कहते हैं नभिक कहते हैं अब कैसे अभी हमने बताया alpha कण के पास क्या है धनात्मक है और नाभिक में क्या कैसा आवेश रहेगा यहाँ पर नाभिक में neutron proton proton धनात्मक होता है तो यहाँ पर क्या होगा धन आवेश होगा अब सोचो alpha कण इधर आया और इस नाभिक से टकराया इसके पास भी धन है धन धन जब एक दूसर फेसे मर्ज हुए तो प्रतिकरसन बलके काणने कहा है पीछे वापस चला गया यानि कि लौट गया, वापस हो गया इसका मतलब है कि केंद्र में क्या होता है, केंद्र भाग मैं वो नाभिक होता है, तो क्या हुआ इस प्रकार cohort कि बहुत कम ही कण कहां सीधे वापस लौट आत इसका मतलब कहा 180 डिग्री के कोण पर डियर क्या हो जाते हैं विचलित हो जाते हैं फिर उसके बाद में अगला इसने कहा कि अब आप देख रहे हो कि हमने अभी कहा था कि कुछ ऐसे अलफा कण थे जो कितने हमने कहा थीटा कोण पर या कुछ कोण पर विचलित हुए हमने मान थोड़ी देर के लिए वहां कोण कितना है थीटा तो हमने ऐसा कहा कि जो अलफा कण थीटा कोण पर विचलित हुए जो अलफा कण कहा थीटा कोण पर विचलित हुए उनकी हमने माना कि थीटा कोण पर प्रकीरित अलफा कणों की संख्या ऐसे कहलो कि हमने मान लिया कितना ह N है, मतलब जो कण, ठीटा कोण पर क्या हुए, प्रकिंडित हुए, अगर उनकी संख्या N हो, तब ये संख्या N जो होती है, तब ये संख्या N, क्या बच्चा होती है, एक बटे, जान टुदी पावर फोर, यानि कि साइन की घात, चार, ठीटा बाई, टू के क्या रहती है, यहाँ पर N क्या है, ठीटा कोण पर, प्रकिंडित अलफा कणों की संख्या, तो देखिए, अगला क्या लिखा है, प्रकिंडन कणों की संख्या, जो N होती है, वो वन अपॉन साइन टुदी पावर फोर, ठीटा बाई, टू होती है, अब अगली बात, यहाँ पर जो हमने यूज की है, यानि कि स्वर्ण पत्र यूज किया है, अगर डियर हम मान लें, कि इस स्वर्ण पत्र की जो मोटाई है, वह कितनी है, थोड़ी देर के लिए मान लिया हमने, कि T है, कितना है डियर, small t, तो देखो यहाँ पर वही लिख दिया है, कि यदि सोने की पन्नी की हमने कहा, कि यह जो स्वर्ण पत्र है, इसकी मोटाई T हो, और जो थीटा कोण पर यहाँ पर प्रकीनित, अलफा कणों की संख्या है, वो क्या हो, capital N हो, यहाँ small की जगे आप क्या कर लो, capital N, तो capital N हो, तब, तब, प्रकीनित, अलफा कणों की संख्या N, तथा, इसकी जो मो अनुपात होता है, वह एक नियतांक के बराबर होता है, तो इस प्रकार हम क्या कहेंगे, कि प्रकीनित, अलफा कणों की संख्या और इसकी मोटाई small t की निस्पत्य अनुपात, एक नियतांक होता है, तो इस प्रकार हम क्या कहेंगे, कि N1 upon N2 बराबर DR किसके होगा, T1 बट T2 के होगा, N1 बटे N2 किसके बराबर होगा, T1 बटे T2 के, तो आईए पुना है एक बार देख लेते हैं, तो हमने अभी क्या कहा, कि रधरफोर्ड, वैज्यानिक रधरफोर्ड के कोण छात्र थे, हमने कहा थे कि गीगर थे, दूसरे थे, मार्सडण, इन्हों ने क्या किया, इन्होंने जो है, सोने की एक पतली पन्री ले ली, और इस पन्री पर क्या किया alpha कणों की बहुचार करा दी और जब alpha कणों की बहुचार कराई तो alpha कण क्या हो गए प्रकींडित हो गए क्या हो गए प्रकींडित हो गए और इसके प्रकींडन को ये विसलेशित करके इन्होंने निम्न प्रेच्छन प्राप्त किये और वो कौन-कौन से प्रेच्छन थे नमबर एक अधिकांस अलफा कन पन्नी से कहां सीधे गुजर जाते हैं यानि कि आरपार निकल जाते हैं तो इससे निसकर्ष क्या निकलता है कि आरपार निकल गए इसका मतलब अधिकांस भाग क्या है वेच्चा खोखला है तथा कुछ कोण जो है कुछ कण वो अल्प कोण पर क्या हो जाते हैं विचलित हो जाते हैं या कहो मुड जाते हैं यानि कि बेंट हो जाते हैं इससे क्या पता चला यहां पर प्रतिकर्शन बल भी होता है लेकिन बहुत कम कण लगभग एक कहजारम एक ऐसा भी कण होता है, जो 90 से जादा, यानि कि 90 से अधिक कोण पर विचलित होता है, या हुआ, लेकिन बहुत कम कण ऐसे थे, जो टकरा करके वापस आ गए, अर्थात 180 डिगरी के कोण पर विचलित हुए, इसका मतलब क्या हुआ, कि नाभिक जो है परमाणु के कह होता है, केंद्र में होता है, अगला, अगर हमने कहा कि थीटा कोण पर प्रकीरित अलफा कणों की संख्या एन हो, तब ये संख्या एन जो है, वन अपॉन ज्याद टुदी पावर फोर थीटा बाई टू के क्या होगा, अनुक्रमानु पाती होगा, अगर आप इस प्रकार क कि एन व्यूत क्रमानु पाती, साइन टुदी पावर फोर थीटा बाई टू के होगी, दूसरी बात, यदि सोने की पन्नी की मोटाई हमने कहा, इसकी हमने क्या मान ली है, टी मानी है, तथा प्रकीरित अलफा कणों की संख्या क्या हो, एन हो, तब इस संख्या एन और मोटा टू का, तो बैच्चों, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में, धन्यवाद,